Hello friends, love tips youtube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही सीरियस और इंटरेस्टिंग है, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट भी। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, ब्रेकअप पे मैंने एक वीडियो डाला था जिस पे आपने बहुत सारा प्यार दिया, अच्छे अच्छे कमेंट्स, लाइक और वीडियो को व्यूज़ मिले। अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई कार्ड पे या तो फिर एंड स्क्रीन में आराम से एंडिंग में देख लेना। तो चलिए वीडियो के टॉपिक पे आते हैं। दोस्तों, ब्रेकअप होना एक आम बात है क्योंकि आजकल सभी के ब्रेकअप होते हैं, लेकिन ब्रेकअप के बाद कई लोग ऐसी ऊटपटांग हरकतें करने लगते हैं कि हमें लगता है कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। दोस्तों, यहाँ एक बात बहुत ही ध्यान से समझ लीजिए, ब्रेकअप का होना ज़िंदगी का ख़त्म नहीं होना है, उन संबंधों का ख़त्म होना है जो संबंध पहले थे। ब्रेकअप का होना संबंध का ख़त्म होना है। दोस्तों, पूरी लाइफ ख़त्म नहीं हुई है, आप अपनी लाइफ को फिर से नए दौर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि ब्रेकअप के बाद ये पांच गलतियां कभी ना करें। दोस्तों, मेरी दोनों हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ये पांच बातें तो मत करें। तो उसमें पांचवा है जो सब लोग करते ही करते हैं, तो दोस्तों मेरी रिक्वेस्ट है ये तो मत करें, नशा मत करें। आपको शायद लगे कि अपने आप को शराब या किसी और नशे में डुबा देने से दिल का दर्द या तो फिर ब्रेकअप का जो पेन है वो कम हो जाएगा, लेकिन नशे का आदी होना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। कुछ समय के लिए आप भूल सकते हैं, लेकिन वो समस्या का समाधान नहीं हुआ है और आगे चलकर इससे आपके स्वास्थ्य पे बहुत ही ख़राब इफेक्ट होने वाला है। इसीलिए दोस्तों, नशा करना कोई सॉल्यूशन नहीं है, इसलिए इसे दूर रहे। चौथा टिप है रिबाउंड। आपका मन करेगा कि किसी के साथ अतरंग रिश्ते बनाए, किसी के साथ जुड़कर अपना अकेलापन दूर करें, शारीरिक संबंध स्थापित करें और उसमें कुछ गलत भी नहीं है। बस इतना ध्यान रखें कि एक रात के रिश्ते से जो आपको खुशी मिलेगी वो अस्थायी होगी, वो स्थिर नहीं होगी। टूटे दिल को फिर से जुड़ने में समय लगता है, इसलिए टाइम लीजिए और अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए किसी के भी साथ जुड़ मत जाइए। तीसरा है जो हर कोई करता है क्योंकि सामने वाले को तड़पाने के लिए या तो फिर परेशान करने के लिए, ये तो बिल्कुल मत करें दोस्तों। अपने पुराने साथी का पीछा या उन्हें परेशान मत करें। अगर आपका पुराना साथी आपसे संबंध रखने में इच्छुक नहीं है तो उन्हें अकेले छोड़ दें। अगर आप उनसे बात करने की कोशिश करते रहेंगे तो हो सकता है कि उन्हें आपकी हालत देखकर दया आए या फिर वो आपसे इतने परेशान हो जाए कि आपके खिलाफ कोई पुलिस में शिकायत दर्ज कर दे या तो फिर कोई ऐसा स्टेप ले ले जिनसे आपको तकलीफ में आ जाए। और दोस्तों, मुझे यकीन है कि आप ऐसा ना हो, ऐसा चाहेंगे ही, इसीलिए दोस्तों इसे बच के रहे।
दूसरा टिप है, खुद को दोष ना दे, अपने आप को रिश्ता ख़त्म होने का कसूरवार न माने। और दोस्तों ऐसा करके लोग ऐसी ऐसी फिजिकली एक्टिविटी करते हैं जो देखने लायक नहीं होती है। और आपको भी पता ही होगा कि ब्रेकअप के बाद खु-, लोग खुद को कसूरवार मानकर क्या-क्या करते हैं। इसमें आपको लगता है कि आपके साथी ने आपको इसलिए नहीं छोड़ा है कि आप उनके दोस्तों से बात नहीं करते थे या फिर आप कभी उन्हें कॉल करना भूल गए। रिश्ता दो लोगों के बीच का होता है तो दोस्तों ख़त्म हुए या शुरू हुए तो दोनों की जिम्मेदारी होती है, दोनों की गलती होती है, तो ही कोई रिश्ता ख़त्म होता है। तो यहाँ मैं कहना चाहूँगा कि आप खुद को दोष मत दे, समझिए और वहाँ से आगे बढ़िए। दोस्तों सबसे पहला टिप है, रिश्ता ख़त्म होते ही उनके दोस्त ना बन जाए। दोस्तों अपने साथी से बातचीत बिल्कुल ख़त्म कर देना बचकाना लग सकता है, लेकिन शुरुआत में यही उचित है। आपको अपने पर ध्यान देने की ज़रूरत है और अगर आप उनसे संपर्क में रहेंगे तो आपके लिए ये समझना मुश्किल होगा कि यह रिश्ता अब दोस्ती का है, प्यार का नहीं। आप उलझन में पड़ जाएंगे और वैसे भी आप नहीं चाहेंगे कि आप उनके अगले साथी को देखें, उनसे मिले, क्योंकि आप उनसे प्यार करते थे और आप इस कन्फ्यूज़न से बाहर नहीं निकल सकेंगे। दोस्तों जैसे कि वीडियो के एंडिंग में मैं एक कमेंट पिक करता हूँ, तो चलिए आज की अप्रिशिएट कमेंट देखते हैं। तो यहाँ पे ये पांच संकेत दिखे तो तुरंत ब्रेकअप कर लो। इस वीडियो में वेरी नाइस वीडियो ऐसा कह के लक्ष्मी पंचाल ने अप्रिशिएट किया है। Thank you Lakshmi ji. तो दोस्तों ये थी पांच बातें जो ब्रेकअप के बाद बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो मेरी प्यारी प्यारी जी एफ के बी एफ रांझा मजनू लैला दोस्तों फ्रेंड्स जो भी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं पढ़ना चाहूँगा। Thank you दोस्तों। नो बेटर लिव बेटर।